नमस्कार स्वागत है आप सभी का बेहत खास कारेकरम डॉक्टर टॉक में मैं हूँ आपके साथ रेशू दियागी दोस्तों आप तो जानते ही हैं कि आपके इस बेहत खास प्रोग्राम में हम हमेशा आप सभी की संबंदित परेशानियों का नियापर निजात करते हैं कुछ ऐसी ही बातों के बारे में हम आपको यहाँ पर बताते हैं ताकि आपकी जो सेहत है वो हमेशा अच्छी बनी रहे और आज हम बात करेंगे एक ऐसी बिमारी को लेकर जिससे हमारे देश में नजाने कितने ही लोग परेशान हैं जी हाँ आज हम बात कर रहे हैं मोटापी को लेकर मोटापी की अगर बात की जाये तो जब इनसान मोटापी से ग्रसित हो जाता है तो अनिक प्रकार की बिमारिया भी उस व्यक्ति को लग जाती हैं जिसकी वज़े से वो लगातार टैंशन यहाँ पर लेता है और करने के लिए हमारे साथ मौझूद हैं डॉक्टर रजद गोयल जी हैट ऑफ ड़िपार्टमेंट ओबी सी सर्जरी प्राइमस हॉस्पिटल दिली सर बहुत स्वागत है आपका खास कारिक्रम में इसके साथ ही अगर आपके मन में भी कोई भी सवाल है किसी भी तरीके का बहुत जादा बढ़ जाता है तो क्या इसके लिए कोई सर्जरी भी होती है देखे एक बड़ी अच्छी सवाल अपने करिए क्योंकि आज की डेट में मोटापे की सर्जरी इसको बिरियाट्रिक सर्जरी बोलते हैं या वेट लॉफ सर्जरी बोलते हैं या कुछ लोग डिय सर्जरी करा रहा है या कोई भी आदमी अच्छा दिखने के लिए सर्जरी करा रहा है तो बिरियाट्रिक सर्जरी के बारे में उसको डिटेल में समझना बहुत जुरूरी है क्योंकि लोगों के अंदर बहुत सारे मिस कंसेप्शन है लोगों को ऐसा लगता है कि एक बर हम पिग्दम पतले हो जाएंगे हम एक हरतिक रोशन है सलमान खान जैसे हमारी बॉड़ी बन जाएगी या कैटरीन कैफ या करीना कपूर जैसे हम बन जाएंगे ऐसा बिल्कुल नहीं है देखिए बिरियाट्रिक सरजरी में एक्चुली होता किया पहले में आपको बताता हूं पिडियाट्री सरजरी का नाम है लाइस्टैल मोडिकेशन सरजरी से करते हैं जिसके नदर चार से पांच चूटे चूटे होल बनाते है और इसके नदर हमारा कैमरा जाता है और स्पैशिल इंस्टुमेंट जाते हैं और हमारे में एम फ़ह हर्मोनल जिन लोगों का वजन बढ़ गया उनके उंदर हॉर्मोन इर्याग इर्यारिटी आ गई है या हॉर्मोन अच्छी तरह से काम नहीं कर पा रहे हैं बिरियाट्रिक सरजरी हॉर्मोन पर अटेक करती है इसका में परपस है हॉर्मोनल चेंजिस कि आपकी बॉड़ी के लिए फेव है आपका वहां देखा है कि थोड़े मोटे होगों में उसका साइज बढ़ जाता है तो इसके अंदर हम स्टमक का जो एक्सेस साइज ए एक सजरी के ंंदर स्पेशल टेकनिक से जो कि स्टेपलर जाते है या मैरिका से टेस्टेड है उससे हम स्टमक के साइज को आपको कि जैसे भी आप पैदा हुए है, आपकी डाइट एकदम sip by sip हो जाती है, लिक्विड हो जाती है और यह ऑटिमेटिक है निकिए डाइटिंग जब आप करते है तो आपको भूख तो लगती है लेकिन आप खाना कम खा रहे हैं और वह जाद तर दिन तक नहीं हो सकता है लेकिन जब आप खाना कम खाते हैं तो जो हॉर्मोन्स चेंज हो रहे हैं बाडी के अंदर, जब खाना नीचे आतों में जल्ली जाता है, कुछ हॉर्मोन्स निकलते हैं, वो इंसुलिन की तरह हेल्प करते हैं, और आपके जो एकसेस फैट है उसको जलाना शुरू कर देते हैं, तो त तीनों चीजों से आपका वजन कम होता है, दूसरी चीज, जो दूसरा ऑपरेशन है, उसके अंदर हम एक स्टमक का छोटा सा पाउच बनाते हैं, और नीचे वाले बड़ी चोटी आत से उसको जोड़ देते हैं, इसको हम बोलते हैं, बाइपास, बाइपास का मतलब है कि हम फ़ी लोगों की शुगर ठीक होती हैं, कुछ लोगों को मेडसन लेनी पड़ती है, जिन लोगों का traject आिंसूलिन बहुत जादा है, 15 साल से जाधा है, जिनकी फैमली में भी diabetes की बिमारी है, उन लोगों को शैद कुछ दोईय की लेनी पड़ती है, लेकिन बहुत सारी लोगों को डियावेटी से चुटकारा मिल सकता है अगर वो सही टाइम पर सजरी करा लते हैं तो इस तरही से इसका नाम डियावेटी सजरी भी है या मैटाबॉलिक सजरी भी है मैंने इसका नाम रखा है lifestyle modification सजरी क्योंकि जब सजरी हो जाती है तो आपको discipline maintain करना है discipline का मतलब है कि आपने सही टाइम पर खाना है small frequent meals लेने है जो automatically सजरी के बाद आपका हो जाएगा alcohol or smoking कभी भी नहीं लेना है de-addiction बिल्कुल important है number three आपने activity level अपना रखना है शुरू में जाएब ज्यादा walking ना कर पाए जैसे आपका महीने में 10-15 kg बजन कम होगा और हर मीने 4-5 kg बजन कम होता रहेगा आप चलना शुरू कर देंगे आप चलेंगे तो वह आपके weight loss में भी help करेगा तो तीनों चीज़े जब कमाइन हो जाएंगी तो healthy lifestyle आपका बन जाएगा तो इसलिए lifestyle modification surgery है जब भी follow करेंगे तो जो effect आपका आएगा वो आप भी imagine नहीं कर सकते हैं लोग आपको बोलेंगे कि क्या हो गए यह इस आदमी को तो पैचानता नहीं हो आपके बेटे तो नहीं है चोटे भाही तो नहीं है और females को बोला जाएगा कि आपकी बेटी तो नहीं आ रही है यह बिल्कुल एकदम कायक पलेट हो जाती है कि लोग आपको पैच